तो भाया वरत आ रहा है तो उसकी थोड़ा तयारी कर लो ज्यादा कुछ बनानी चक्रम मत पढ़ना सुगह एकदम हलका हलका रखना ऐसा करना हो कूटू के आठेक पूडी बना लेना पूडी ना पकॉडी कर लेना पूटूपक पकॉडी और साबुदाने मीठा साबुदानी खीर बना लेना और चायक साथ इदम लाइट लाइट ब्रेकफास्ट हो जाएगा और लंच में ही भाई वरत है तो ज्यादा मत करना आलू सबगी मना देना रसेदार आलू टमाटर वाली और खटा मिठा कद्दू क कर लेना उसके साथ और पूडि निकाल देना सिंगारे कहां तो मुझा घ्र देना तो मीठे में मीठे में कजा राधूप कर लेना बढ़े या दढ़ी का कुछ कर लेना वह जो वेजटेरियन दढ़ी बड़े वेट्राइट पर इसीपी देखी होगी तुमने जो वेजटेर पिर जो है वो शाम का स्नायक जो हो तो बिल्कुल हलका रखना उसमें उसमें देखो उसकी ज़्यादा तैयारी करने जरुवत नहीं है उसके लिए आलू उपाल के अलू कि टिक्या उतार देना बढ़िया देशी की में चम चम करके बून देना उनको वीगन वाला जो देशी क साथ में कुछ फ्रूट्स भी हो जाएंगी थोड़ा सा केले रख देना दो थी थोड़ा सेव रख देना थोड़ा संसरा बेख देना तकि लाइट स्नायक हो जाए शाम के समय और डिनर तो बिलकुली हलका है दिनर में कर देना तुम साभगाने की खिचड़ी और फ्रूट चलाद कर देना अलू टमाटर की सबजी कर सकती हो और अगर कका को न समझ में आया तो उनके लिए पूरी सेख देना तो बिलकुल जादा नहीं हलका हलका पूरा दिन जो है हो तो इसी बगार ना यारी करो जो अबरत रखेंगे जबारी सेयाद कि लिए कुछ तो करना चींग